पाठ सात, सर्वनाम PRONOUN. निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ो। कविता, राधिका, तुम कहाँ जा रही हो? राधिका, मैं बाजार जा रही हूँ। कविता, तुम वहाँ क्या लेने जा रही हो? राधिका, मैं दादाजी की दवा लेने जा रही हूँ। कविता, तुम्हारे दादाजी को क्या हो गया है? राधिका, वे बहुत बीमार हैं, उन्हें बुखार है। ध्यान दीजिए, जब एक ही वाक्य में बार-बार नामों का प्रयोग किया जाता है तो वाक्य अटपटे हो जाते हैं। इसलिए नामों के स्थान पर मैं, हम, तुम, तू, आप, वह, वे, मेरा, अपना, तुम्हारा, उसका, उसकी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ये शब्द संज्ञा के बदले बोले जाते हैं, इसलिए ये शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम PRONOUN. संज्ञा के बदले जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वे सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे मैं, तुम, हम, वह, वे, तू आदि। ध्यान दीजिए, एक नजदीक की एक वस्तु या प्राणी के लिए यह तथा एक से अधिक वस्तुओं या प्राणियों के लिए ये सर्वनाम का प्रयोग होता है। दो, दूर की एक वस्तु या प्राणी के लिए वह तथा एक से अधिक वस्तुओं या प्राणियों के लिए वे सर्वनाम का प्रयोग होता है। तीन, अपने लिए मैं, हम, मेरा, हमारा, मुझको, हमको, अपना, अपनी आदि सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं। चार, जिससे बात कर रहे हो उसके लिए तू, तुम, आप, तुमने, तुमको, तुम्हारा आदि सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं।